इलाहबाद हाई कोट ने नागरिता कानून के विरोध में लखनव में उपद्रव और तोड़ फोर करने के आरोपियों के सारे सार्जिनिक पोस्टर लगाये जाने के मामले में लखनव के डी-म और कमिशनर को अविलंब पोस्टर और बैनर फोटो आधी हटाने के आदेश द माथूर और न्याय मूर्ती रमेज सिनहा की स्पेशल बेच ने इस मामले पर सुनवाई की थी उसके बाद फैसला सुरक्षित कर लिया गया था मालूम हो कि नागरिता संशोधन कानून के खिलाफ लकनव में विरोध परदर्शन में निजी और सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुचाने वालों की फोटोर लगा दी गई थी इसके खिलाफ दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए कलिलाअबाद हाई कोर्ट ने नाराजगी जताते हुए कहा था कि ऐसा कौन सा कानून है जिस से सरकार को साजनिक स्थान पर फोटोर चसपा करने का अधिकार मिल जात यह कारेवाही की गई है दरसल इस मामली में हाई कोट ने इसे निज़ता के अधार का हनन मानते हुए स्वतह संग्यान लिया था रविवार को अवकाश होने के बावजूत सुनवाई करने वाले जस्टिस माधूर की पीट के समक्ष यूपी सरकार ने अपना पक्षप पेश किया था महादिवक्ता रागवेंदर सिंग ने चनहिज जाचिका पर आपत्ति जताते हुए कहा था कि जिनके फोटो लगाए गए हैं वे कानून का उलंगन करने वाले लोग हैं इन्हें पूरी जांच और प्रक्रिया अपनाने के बाद अदालत से नोटिस भी पेशा गया था मगर कोई भी सामने नहीं आ रहा है इसलिए साजनिक्सान पर इनके फोटो चस्पा दिये गए हैं इससे पहले कोट ने लखनाओ की डियम और मंडलियक पूलिस कमिशनर से साजनिक्सान पर फोटो चस्पा लिये जाने के मामले में इस पस्टी करन मांगा था जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिज पैलेस राजगराना और जे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइब एसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाण